गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे आप सब लोग। आज का जो लेक्चर है CS Executive स्टूडेंट्स के लिए है, ठीक है। उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो सी एस डब्ल्यू टी के एग्जाम क्लियर करके हमारे नेक्स्ट स्टेज तक पहुंचे हैं, CS Executive लेवल तक। जो बच्चे पास हुए हैं उन लोगों को बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन, ठीक है। हमारे सी एस कोर्स में एक्चुअल में अब आपकी देखा जाए तो एक्चुअल एंट्री है वो अब हुई है, ठीक है जी। आपने जो प्यारे प्यारे टेस्ट जो देने थे वो दे लिए, अब एक्चुअल में जो सिलेबस का लेवल है वो अब से शुरू होगा, एग्जीक्यूटिव से शुरू होगा, ठीक है जी। तो सबसे पहले मैं आपके साथ बात करना चाहूँगा कि हमारे इस लेक्चर में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं कि ओवरऑल हमारा एग्जीक्यूटिव का सिलेबस क्या है। जैसे आप लोगों को पता है फर्स्ट ग्रुप में हम लोग ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं, अब हम बात करने जा रहे हैं सेकंड ग्रुप के बारे में कि सेकंड ग्रुप में हमारे एग्जीक्यूटिव में कौन कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, किस तरीके से उसको तैयार करना है, क्या हम लोग सेल्फ स्टडी में तैयार कर सकते हैं, क्या कोचिंग लेनी ज़रूरी है, किन किन सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी लेवल है या फिर इम्पोर्टेंट है, अच्छे हैं, सीखने वाले हैं, ठीक है, टाइम कंज्यूमिंग कितना है, इन सब चीज़ों के ऊपर हम लोग वन बाय वन डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे subject wise, paper wise. Paper number five, paper number five group two का आपका कौन सा है? Corporate and management accounting, C M A in short आप कह सकते हो, कॉर्पोरेट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। दो सेक्शन में ये हमारा सब्जेक्ट जो है बटा हुआ है। पहला सेक्शन है कॉर्पोरेट अकाउंटिंग। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग कितने नंबर की है? सिक्सटी नंबर की। दूसरा सेक्शन जो है हमारा मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ये फोर्टी मार्क्स की है, ठीक है जी। मैनेजमेंट अकाउंटिंग में आपको इंट्रोडक्शन, कॉस्ट वगैरह, ठीक है, कि कॉस्ट अकाउंटिंग क्या होती है, कॉस्टिंग क्या होती है, अकाउंटेंसी क्या होती है, कॉस्ट अकाउंटिंग के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ठीक है, मोटिव क्या था, ये सब चीज़ें आपको स्कोप क्या है पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। Financial accounting versus cost accounting, ये सब कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। उसके अलावा cost sheet, reconciliation, marginal costing, budgetary control, ठीक है, ये कॉस्ट में मैनेजमेंट अकाउंटिंग में आपके चैप्टर आ जाते हैं, ठीक है जी। उसके अलावा आपका जो सेकंड है, इसके अलावा आपका कॉस्ट में कॉस्ट ऑडिट एंड रिकॉर्ड्स आ जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट वाले सिलेबस में आपके काफ़ी सारे चैप्टर्स हैं, काफ़ी अच्छा सिलेबस है इसमें, ठीक है। इसमें काफ़ी कुछ कोर्स में तो मान सकते हैं कि आप लोगों ने अभी तक कुछ नहीं किया होगा, क्योंकि अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ प्लस टू पास हो तो ये सब्जेक्ट आपके लिए बिल्कुल नया होने वाला है। ये सब्जेक्ट आपके लिए बिल्कुल नया होने वाला है, इसमें आप लोगों को कुछ भी ऐसा नहीं है जो आप लोगों को आता होगा, ठीक है। अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है फिर तो आप लोगों को मैनेजमेंट अकाउंटिंग आपको काफ़ी कुछ पता होगा, ठीक है। दूसरा है कॉर्पोरेट अकाउंटिंग। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग कितने मार्क्स का है? सिक्सटी मार्क्स का है। इसमें आप लोगों को काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोगों ने पढ़ी हुई हैं प्लस टू तक, जैसे कि शेयर कैपिटल है, डिबेंचर है, ठीक है ना, कैश फ्लो है, रेशियो है, ठीक है, ये इसी में ही आ जाता है, ठीक है। ये सब्जेक्ट चैप्टर आपने किए हुए हैं। उसके अलावा जो बाकी चैप्टर जैसे कि बाय बैक है, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर है, ठीक है, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल है, ठीक है, कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग है, ये सारे सब चैप्टर जो है आपके लिए बिल्कुल नए हैं, ठीक है, आप लोगों को ये नए सीखने को मिलेंगे, ठीक है जी। कुल मिला के ये सब्जेक्ट बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग है और सबसे बड़ी बात है ये हमारा पूरा का पूरा subject multiple choice question based होता है। एमसीक्यू आते हैं हमें एक नंबर का एक, मतलब हंड्रेड मार्क्स के हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे आप लोगों को। हंड्रेड में से आप लोगों को कम से कम चालीस, एग्रीगेट ओवरऑल आपको पता है ग्रुप में पचास नंबर पचास परसेंट लेने हैं। पर मैं तो चाहूँगा कि इस सब्जेक्ट में आपके सबसे अच्छे मार्क्स आने चाहिए। बहुत ही हाई स्कोरेज स्कोर वाला सब्जेक्ट है ये हमारा, ठीक है जी। दूसरा बच्चों बात करते हैं, दूसरा सब्जेक्ट है हमारा S L C M, security law and capital market. Security law आपका सत्तर नंबर का होता है, कैपिटल मार्केट आपका तीस नंबर का होता है। ये आपका बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट देखा जाए सब्जेक्ट है, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, ये आपको बड़ा ही मज़ा आने वाला है ये सब्जेक्ट करके, ठीक है जी। वो इसलिए यहाँ पर आपको स्टॉक मार्केट के रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, इतना कुछ यहाँ पे आपको गेन करने को मिलेगा कि आप लोग बहुत इंजॉय करोगे इस सब्जेक्ट को। अगर आप इसको अच्छे से इंटरेस्ट रखते हो स्टॉक मार्केट में, ठीक है जी, चाहे आपको पहले आपको मुश्किल लगते थे कंपनीज के रिलेटेड, कई बच्चों का कहना होता है कि कंपनी के रिलेटेड जो आपको कंपनी शेयर कैपिटल डिबेंचर की वजह से कई बच्चों का हुआ बना होता है कि कईयों का फेवरेट होता है वो, कईयों का डाउट बन डर बना बैठा होता है, ठीक है। ये सब्जेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग है, इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तीसरा आपका paper number seven E B C L, economic business and commerce commerce commercial law, ठीक है जी। ई बी सी एल में क्या है, पहला फोर्टी मार्क्स का है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट लॉज है, ठीक है जी। फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट के रिलेटेड लॉज हैं, जैसे कि फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है, ठीक है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है, ऐसे बहुत सारे चैप्टर्स हैं, ठीक है। उसके साथ एन बी एफ सीज, ठीक है, ये कुल मिला के चालीस नंबर का है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इसमें से अच्छे मार्क्स लिए जा सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है आपको सबसे पहले करना होता है वो है हमारा कंपटीशन लॉ। पच्चीस नंबर का सिर्फ एक चैप्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको सबसे पहले पच्चीस नंबर पक्के करने चाहिए, ठीक है जी। और इसके अलावा Business and Commercial Laws, इसमें बहुत सारे चैप्टर्स आ जाते हैं सिर्फ और सिर्फ पैंतीस नंबर में। कॉन्ट्रैक्ट है, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, कंज्यूमर राइट प्रोटेक्शन है, ठीक है, इस तरीके से बहुत सारे चैप्टर आ जाते हैं। मतलब कुल मिला के अगर आप टाइम कंज्यूमिंग अगर देखा जाए, सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग सब्जेक्ट यही है हमारा, बहुत ज़्यादा हाई Syllabus है, ठीक है जी, हाई Syllabus.
बहुत काफ़ी अच्छा Syllabus, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा वाइड Syllabus है, ठीक है जी। उसके बाद बच्चों बात करते हैं लास्ट सब्जेक्ट हमारे पेपर नंबर एट के ऊपर, Financial and Strategic Management के ऊपर। बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है Financial Management. Financial Management आपका प्रैक्टिकल है और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट आपका थ्योरेटिकल है, ठीक है। दोनों के दोनों मैनेजमेंट के ऊपर है, इसलिए सेम सब्जेक्ट में ऐड किए गए हैं। Financial Management में आप लोगों को क्या पढ़ने को मिलेगा, Financial Management क्या होता है, leverage, cost of capital, dividend policy, capital budgeting, ठीक है, कैपिटल स्ट्रक्चर, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ये सब आप लोग वर्किंग कैपिटल, ये सब आपको theoretical as well as practical concept पढ़ने को मिलेगा, ठीक है जी। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट क्या होता है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की अप्रोचेज क्या होती हैं, ठीक है, बहुत कुछ आप लोगों को थ्योरी अच्छी चीज़ें यहाँ पर Business के रिलेटेड देखा जाए कि Business के रिलेटेड इसमें चीज़ें सारी दी गई हैं, जिसमें क्या है Syllabus बहुत अच्छा सब्जेक्ट। ये पहले 2008 Syllabus में, 2008 जब हमने सी ए सी एस करी हुई है, मैंने मेरी क्वालिफिकेशन आपको पता ही होगा B com C A C S है, ठीक है। सी एस जब मैंने 2008 Syllabus में करी तो आप हमारे स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट एक सेपरेट सब्जेक्ट होता था 100 नंबर का, ठीक है ना, 100 नंबर का सेपरेट सब्जेक्ट होता था, जो क्या है अब मर्ज कर दिया गया किसके साथ, CS Executive लेवल पर लाया गया है। और सबसे बड़ी बात मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ये भी हमारा क्या है एमसीक्यू बेस्ड सारा का सारा एग्जाम आने वाला है, ठीक है जी। ये भी देखा जाए बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है जी, हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट है हमारा, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, ठीक है। पेपर नंबर एट और पेपर नंबर फाइव भी बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि दोनों के दोनों एमसीक्यू हैं, इसमें आपको पूरे चांस होते हैं मार्क्स खींचने के, मार्क्स खींचने के पूरे पूरे स्कोप होते हैं इन दोनों सब्जेक्ट में। अब मान के चलिए इन दोनों सब्जेक्ट में से आपको 200 में से कम से कम 140 प्लस लेने ही लेने हैं, एटलीस्ट 120 तो लेने ही लेने हैं हर हालत में, अगर आप ये ग्रुप ऐसे चुटकियों में पास करना चाहते हैं, ठीक है जी। आपके पास देखिए दोनों ऑप्शंस होती हैं, अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हो आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो, कोचिंग लेना चाहते हो कोचिंग के थ्रू भी आपका सारा Syllabus बड़े ही आसानी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है जी। अगर आप कोचिंग लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया गया है, ठीक है, और डायरेक्ट लेक्चर भी बाय करना चाहते हैं लिंक दिया गया है, उससे आप लेक्चर बाय कर सकते हैं। उसमें आपको क्या होगा, वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे जो क्या है मोबाइल पे प्ले होंगे या फिर आपके लैपटॉप पे प्ले हो सकते हैं, टैबलेट पे भी प्ले हो सकते हैं, ठीक है। उसके साथ आपको बुक्स मिलेंगी, बुक्स आप आपकी मर्जी होती है फिजिकल या ई बुक्स लेना चाहते हैं, ठीक है, प्लस टेस्ट सीरीज़ आपको मिलेगी, ठीक है। और और आपको लाइव की भी ऑप्शन दी जाएगी, ठीक है। लाइव लेक्चर्स भी हमारे हमारे पैनल पे सिस्टम पे अवेलेबल हैं, हमारे पास अवेलेबल हैं, ठीक है। लाइव लेक्चर भी अगर आप हफ्ते में एक दिन, तीन, दो दिन, ठीक है, या फुल लाइव लेक्चर भी लेना चाहते हो वो भी अवेलेबल है हमारी CS Executive के लिए, ठीक है। तो इस लेक्चर में बच्चों इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे क्या है आपको जब भी हम नई वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आज के लिए बच्चों इतना ही। Thank you, thanks a lot.